हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे white sauce cheesy pasta, जो बच्चों बड़ों सबको पसंद आता है। तो चलिए हम अपनी recipe स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें हम डाल देंगे आधा जग पानी। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक और पानी को गर्म होने देंगे। तो ये पानी हमारा गर्म हो गया है, हम इसमें डाल देंगे pasta. आप कोई भी macaroni pasta ले सकते हो। तो इसे हम सॉफ्ट होने तक उबाल लेंगे, लगभग छः से सात मिनट। इसे हम चला देंगे ताकि ये नीचे बैठे ना। तो ये pasta हमारा उबल गया है, हम इसे चेक करते हैं। तो ये परफेक्ट cook हुआ है। हम इसे छान कर निकाल लेंगे। आप इसे चाहे तो पानी से धो भी सकते हैं। तो ये वाला pasta थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए इसे उबलने में छः से सात मिनट लग जाते हैं। अब हम फ्राई पैन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच बटर, हल्का सा गरम करेंगे। अब इसमें डाल देंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ क्रश किया हुआ और इसे हल्का सा भून लेंगे। इसमें डाल देंगे दो हरी कटी हुई मिर्च, एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप किया हुआ, इसे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो प्याज हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक शिमला मिर्च कटा हुआ, एक पीस गाजर कटा हुआ, एक कटोरी हरा मटर और एक पीस कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और इन सबको मिक्स कर देंगे। इसमें डाल देंगे नमक थोड़ा सा, नमक कम ही डालेंगे क्योंकि पहले भी हमने डाला है। तो इसे हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे दो मिनट। तो ये दो मिनट हो गया है, हमें इसे इतना ही पकाना है। तो अब इसे रखते हैं साइड में। तो ये एक कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। अब इसमें डाल देंगे बटर। तेल मैंने पहले इसलिए डाला है ताकि जब हम बटर डालें तो ये डायरेक्टली जले ना। इसमें डाल देंगे मैदा। तो ये मैंने मैदा तीन चम्मच लिया है। बटर और मैदे की क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। तो इसे हम चलाते हुए भून लेंगे।
अब हम इसमें डाल देंगे दूध। तो ये मैंने गरम दूध लिया है। बड़े कप से डेढ़ कप दूध मैंने डाल दिया है। इसे मिक्स करते हुए हम एक से डेढ़ मिनट पका लेंगे। सॉस को हमें ज़्यादा पतला न ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच ऑरिगेनो, आधा चम्मच मिक्स हर्ब, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और इसे चलाते हुए मिक्स करेंगे। तो इसका टेक्सचर इतना ही होना चाहिए। ये देखिए, अब हम इसमें डाल देंगे सारी सब्जियां और इसे मिक्स करेंगे। और ये जाएगा उबला हुआ pasta. और इन दोनों को डाल के हमें अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देना है। अब इसमें ऊपर से डालेंगे चीज़। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। वैसे तो चीज़ सबको भर भर के पसंद है। तो ये मैंने चीज़ डाल दिया है। अब इसे हम ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक पकाएंगे। तो ये एक मिनट हो चुका है, ये सारा चीज़ मेल्ट हो गया है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो ये रेडी है हमारा गर्मा गर्म white sauce cheesy pasta। ऊपर से डाल देंगे ऑरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, हरी धनिया से गार्निश कर देंगे। तो आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।